गुड मॉर्निंग क्लास चलिए हम electrical circuit का लेक्चर नंबर 4 कंटिन्यू करते हैं। मैं आपको जो डेफिनेशन पार्ट है इसके पहले तीन वीडियोस में भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप सीक्वेंस वाइज वीडियोस देखिए, पहले लेक्चर 1, फिर 2, फिर 3, फिर 4। अब देखिए डेफिनेशन वाइज मैं इसलिए अभी एक्सप्लेन कर दे रही हूँ कि जो कमिंग हमारा फ्राइडे को लेक्चर है उसमें मैं आपको न्यूमेरिकल मैक्सिमम करा सकूँ, क्योंकि हमारा सर्किट का जो कोर्स है वो बहुत ज़्यादा है और इसलिए मैं चाहती हूँ कि जो मैक्सिमम जो थ्योरेटिकल पोर्शन इसके वो मैं वीडियो में एक्सप्लेन कर दूँ। तो चलिए देखिए इसमें एक्टिव एलिमेंट मैंने आप लोग को समझाया था कि ऐसे एलिमेंट होते हैं जो कि सर्किट को क्या प्रोवाइड करते हैं, एनर्जी प्रोवाइड करते हैं। तो देखिए इसमें डेफिनेशन में मैंने आपको प्रोवाइड किया है। डेफिनेशन क्यों इंपॉर्टेंट है, जो डेफिनेशंस मैं आपको दे रही हूँ वो आपको ट्रिपल ई में, मशीन में, इवन आपके इमामी में जो आप पढ़ रहे हो इंस्ट्रूमेंटेशन, सब में यूज़ होंगे, क्योंकि अभी आप कोर ब्रांच में एंटर किए हैं तो ये सारे जो, अ, टर्मिनोलॉजी या शब्द हैं ये आपको हर सब्जेक्ट में अपने मिलेंगे। तो इनका सही मतलब क्या होता है इसको आप पहचानिए कि एक्टिव एलिमेंट क्या होता है, ऐसा एलिमेंट जो कि एनर्जी सप्लाई करता है किसको, सर्किट को। एग्जाम्पल क्या होता है इसका, E one and E two, मतलब ई एम एफ है ई वन और ई टू सोर्स, ये क्या करता है, सर्किट को एनर्जी सप्लाई करता है। तो ये क्या है, एक्टिव एलिमेंट। इसी की तरह पैसिव एलिमेंट क्या होता है, पैसिव एलिमेंट ऐसे एलिमेंट होते हैं जो कि सर्किट से एनर्जी को रिसीव करते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर ये मेरा सर्किट है तो ये जो रहेगा वोल्टेज सोर्स मेरा क्या रहेगा, एक्टिव एलिमेंट, और ये जो मेरा रेजिस्टेंस है ये क्या रहेगा, मेरा पैसिव एलिमेंट। एक्टिव एलिमेंट क्यों, क्योंकि ये वोल्टेज सोर्स आपको एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है सर्किट में और ये पैसिव सोर्स उस एनर्जी को क्या कर रहा है, यूटिलाइज कर रहा है। तो the element which receives energy is known as passive element, is known as passive elements. जैसे R one, R two, R three जो है ये क्या है, पैसिव एलिमेंट्स है। चलिए एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं, मतलब आपका डेफिनेशन नोड बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इससे रिलेटेड एक टॉपिक भी है आपका नोडल एनालिसिस। तो पहले ये जानते हैं कि नोड होता क्या है। तो नोड क्या होता है, नोड एक ऐसा पॉइंट है नेटवर्क में जहां दो या दो से अधिक एलिमेंट जो है वो ज्वाइंट होते हैं। जैसे मान लीजिए मेरे पास एक नेटवर्क है, ठीक है, यहाँ पर मेरे पास एक नेटवर्क है, यहाँ पर एक एलिमेंट कनेक्ट हो गया, यहाँ पर एक एलिमेंट कनेक्ट हो गया, मान लीजिए यहाँ पर एक एलिमेंट कनेक्ट होके ऊपर से ये अपने क्या कर रहा है, आपके उसको सर्किटरी को कंप्लीट कर रहा है। नेटवर्क देखिए, ठीक है, ये मान लीजिए एक नेटवर्क है, फाइन। तो इसमें देखिए ये पॉइंट और ये पॉइंट क्या होगा, आपका नोड होगा। क्यों नोड होगा? क्योंकि यहाँ पर दो एलिमेंट जुड़ रहे हैं। देखिए कौन से कौन से, एक तो आपका ये एलिमेंट जुड़ रहा है आपका एक्टिव सोर्स, फिर ये पैसिव एलिमेंट जुड़ रहा है, फिर ये पैसिव एलिमेंट जुड़ रहा है। तो हमारा डेफिनेशन क्या बोल रहा है? डेफिनेशन बोल रहा है नोड एक ऐसा पॉइंट है नेटवर्क में जहाँ एक या क्या, जहाँ दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट क्या होते हैं, कनेक्टेड होते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, नोड बोलते हैं। अब देखिए junction क्या होता है। बच्चे हमेशा इन दोनों में कंफ्यूज होते हैं, इसलिए मैं अपने स्टार्टिंग लेक्चर में इन दोनों के डेफिनेशन को क्लियरली समझाती हूँ। जो नोड है वो आपको क्या बोला है, इसकी परिभाषा आपको क्या बोल रही है कि जहाँ दो या दो से अधिक सर्किट एलिमेंट्स ज्वाइन होते हैं उसको हम नोड बोलते हैं। कहाँ, एक सर्किट में और या एक नेटवर्क में। उसी तरह junction क्या होगा, junction क्या बोल रहे हैं, junction एक ऐसा पॉइंट है जहाँ तीन या तीन से ज़्यादा एलिमेंट ज्वाइंट होते हैं, उसको हम junction बोलते हैं। मतलब junction वो पॉइंट है जहाँ पर तीन एलिमेंट का जुड़ना ज़रूरी है। तीन एलिमेंट जुड़ेंगे तभी वो पॉइंट क्या कहलाएगा, junction. क्या कहलाएगा, junction. अगर सिर्फ दो एलिमेंट जुड़ते हैं तो भी ये पॉइंट नोड कहला सकता है, लेकिन junction नहीं कहला सकता है। junction हमेशा तीन एलिमेंट या उससे ज़्यादा अगर जुड़ते हैं तो उस पॉइंट को हम बोलते हैं। तो क्या बोलेंगे आप, जो नोड है वो ज-, हर नोड जो, सॉरी, हर junction जो है वो नोड हो सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर नोड junction हो, क्योंकि नोड क्या कह रहा है, दो या दो से ज़्यादा एलिमेंट अगर कनेक्टेड है एक पॉइंट में तो वो नोड है। junction क्या कह रहा है कि तीन या तीन से ज़्यादा अगर एलिमेंट कनेक्टेड है तो वो junction है। चलिए अब देखते हैं branch. Branch किसको बोलते हैं? That part of network which lies between two junction point is known as branch. Branch मतलब क्या होगा, मान लीजिए यहाँ पर एक junction पॉइंट है, ठीक है, एक junction पॉइंट है, यहाँ पर एक और, यहाँ पर मान लीजिए एक वो है, तो ये एक junction पॉइंट है, ये एक junction पॉइंट है, इनके बीच का जो ये है इसको अपन क्या बोलेंगे, branch. क्या बोलेंगे, branch. ये भी देखिए क्या होता है, ये होता है branch. इसको क्या बोलते हैं, that part of network which lies between two junction point is known as branch, is known as branch. चलिए नेक्स्ट डेफिनेशन देखते हैं। इसका एग्जाम्पल ले रही थी मैं, इसमें देखिए आप, इसमें क्या था आपका, आपका junction क्या होगा, आपका बी होगा। क्यों? क्योंकि यहाँ तीन एलिमेंट्स कनेक्टेड हैं। Branch क्या होगा, देखिए जो junction के बीच के पॉइंट्स होते हैं तो क्या होगा, इधर इधर आपका क्या रहता है, अर्थिंग रहता है, दिखाते नहीं है लेकिन अर्थिंग रहता है। तो बी डी आपका branch है, ए बी आपका branch है, बी सी आपका branch है। तो देखिए अब नेक्स्ट देखिए, ये डायग्राम आपको दिख रहा है, अब नेक्स्ट डेफिनेशन देखते हैं, लूप। लूप होता क्या है? आप बोलेंगे सर्किटरी पूरा न्यूमेरिकल सब्जेक्ट है, मैं आपको बता दूं, लेकिन मैं ये डेफिनेशंस क्यों करा रही हूँ? क्योंकि आपके क्वेश्चन में ये सारी चीजें मेंशन रहेंगी और आप इनको तभी समझ सकते हैं जब इनका मतलब क्या हो आपको पता रहे। जैसे देखिए लूप क्या है, लूप क्या है? The close part of a network is known as loop. किसी भी नेटवर्क का जो क्लोज पार्ट होता है उसको क्या बोलते हैं? लूप बोलते हैं। जैसे देखिए यहाँ पर ए बी डी ए, ये क्या है? क्लोज पार्ट है, तो ये क्या होगा? एक लूप होगा। बी सी डी बी, तो ये क्या होगा? ये भी एक लूप होगा। उसी तरीके से देखिए यहाँ पर बड़ा वाला देखिए ए बी सी, फिर यहाँ से डी ए, ये भी तो आपका एक लूप होगा। तो यहाँ पर लूप कितने हैं? तीन हो गए। लेकिन मैश क्या है? देखिए मैं हमेशा आसपास में वही डेफिनेशन करा रही हूँ जिससे आप कंफ्यूज ना हो। लूप क्या होता है? किसी भी नेटवर्क का जो क्लोज सर्किटरी होता है उसको लूप कहते हैं। मैंने आपको डायग्राम से एक्सप्लेन कर दिया किसको मैं लूप बोल रही हूँ। अब मैं किस में आ रही हूँ? अब मैं आ रही हूँ मैश में। मैश क्या होता है? देखिए, mesh the most elementary form of a loop which can not be further divided. क्या बता रहा है कि मैश भी ना क्लोज ही पाथ होता है, जैसे ए बी डी ए या बी सी डी बी, लेकिन मैश एक इंपॉर्टेंट चीज बोल रहा है कि उसको फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते, मतलब ये बड़ा वाला नहीं होगा मैश। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये बीच से डिवाइड हो रहा है, जबकि ये लूप हो रहा था। लूप कितने थे आपके पास? लूप आपके पास तीन थे, ए बी डी ए और बी सी डी बी, और क्या था आपका loop? A B C D A. लेकिन आपका मैश दो ही होगा, ए बी डी ए और बी सी डी बी। तो आपने देखा लूप और मैश का डिफरेंस। लूप जो है वो डिवाइड हो सकता है, लेकिन जो मैश है वो वो स्मॉल एलिमेंट्री मतलब सबसे छोटा वाला फॉर्म होता है नेटवर्क का, वो क्लोज सर्किटरी होती है जिसको हम फर्दर डिवाइड नहीं कर सकते हैं। वो क्या होगा आपका? मैश। अब देखिए लीनियर एलिमेंट क्या होता है? लीनियर एलिमेंट वो एलिमेंट होते हैं जो कि शो करते हैं linear characteristic between voltage and current. किसके किसके बीच में क्या होता है लीनियर कैरेक्टरिस्टिक शो करते हैं? Between voltage and current. मतलब अगर आपके पास वोल्टेज, लीनियर एलिमेंट ऐसे एलिमेंट होंगे जो कि ओम्स लॉ को फॉलो करेंगे। किसको फॉलो करेंगे? ओम्स लॉ को फॉलो करेंगे। ओम्स लॉ क्या बोलता है कि आपका जो वी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आई होता है। तो लीनियर एलिमेंट ऐसे एलिमेंट होते हैं जो कि लीनियर कैरेक्टरिस्टिक शो करते हैं वोल्टेज और करंट का। मतलब जितना आपका विभव का मान बढ़ रहा है उतना अपना आपका धारा का मान बढ़ रहा है। तो ये किस में होता है? ये ओम्स लॉ में होता है। तो लीनियर एलिमेंट ऐसे एलिमेंट होते हैं electrical में जो कि ओम्स लॉ को फॉलो करते हैं। चलिए नेक्स्ट में जाते हैं।
नेक्स्ट देखिए non linear element. Non linear element कौन से होंगे? नॉन लीनियर एलिमेंट वो होंगे जो कि अगर विभव आप बढ़ा रहे हो फिर भी आपका धारा जरूरी नहीं कि बढ़े, घट भी सकता है। तो ऐसे एलिमेंट्स को अपन क्या बोलते हैं? नॉन लीनियर एलिमेंट बोलते हैं। इन शॉर्ट जो ओम्स लॉ को फॉलो नहीं करते हैं उनको हम नॉन लीनियर एलिमेंट्स बोलते हैं।